Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Australia versus India warm up match जो खेला जाएगा दी गाबा ब्रिस्बेन में। क्या हो सकती है स्टार्टिंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो वेन्यू होगा दी गाबा ब्रिस्बेन में मैच खेला जाएगा। अभी तक यहाँ पर टी ट्वेंटी आई जो मैचेस खेले गए, इंटरनेशनल मैचेस छह मैच खेले गए हैं और बैटिंग फर्स्ट करते हुए चार बार टीम जीती है और चेजिंग टीम जीती है दो बार, और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहा है वो एक सौ अड़सठ का रहा है। और अगर टी ट्वेंटी डोमेस्टिक की बात करें तो 50 मैच यहां पर खेले गए हैं, बैटिंग फर्स्ट करते हुए 23 बार जीती है और बैटिंग सेकंड करते हुए जो है टीम 26 बार जीती है और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहा है वो 165 का रहा है। सो क्लियरली बताता है जो मैचेस यहां पर हुए हैं वो काफी अच्छे बैटिंग फ्रेंडली विकेट यहां पर आपको देखने को मिला है, क्योंकि जो एवरेज है एक सौ अड़सठ एक सौ पैंसठ का ये काफी अच्छा रहा, रहा माना जाएगा। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि दोनों टीम जो है वो एक सौ अस्सी रन बना सकती है बैटिंग फर्स्ट करते हुए। बात करते हैं स्टार्टिंग 11 की, सो प्लेइंग 11 की, तो दोनों टीम जो है मुझे लगता है अपनी बेस्ट, क्योंकि अब जो अब तो दो ही वार्म अप मैचेस हैं, टीम्स पहले ही काफी ज्यादा एक्सपेरिमेंट कर चुकी है। सो आइडियली दोनों टीम्स को अपनी स्टार्टिंग बेस्ट टीम के साथ ही उतरना होगा। ध्यान रखना है वार्म अप मैच है तो टीम चाहे तो अपने जिन प्लेयर्स को ध्यान देना चाहती है उनको एक्स्ट्रा चांस भी दे सकती है, उन्हें ज्यादा मौके मिल सकते हैं। तो यहाँ पर रोहित शर्मा ओपन करेंगे केएल राहुल के साथ, विराट कोहली है, सूर्य कुमार यादव हैं, हार्दिक पांड्या, दिनेश कार्तिक, अक्षर पटेल, चहल, अर्शदीप, यहाँ पर हर्षल पटेल और मोहम्मद शमी। मुझे लगता है मोहम्मद शमी को ठीक ठाक मौका इस मैच में मिलेगा क्योंकि अब कम बैक कर रहे हैं तो हाई चांसेस हैं कि उनके ऊपर ज़्यादा फोकस टीम इंडिया ज़रूर करेगी, तो उन्हें अपने ओवर पूरे मिलेंगे। तो यहाँ पर टीम चाहे तो अपने और प्लेयर जैसे पंत हो गया, भुवनेश्वर कुमार हो गया, अश्विन हो गया, उनको भी मौका टीम दे सकती है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डेविड वार्नर ओपन करेंगे फिंच के साथ, मिचेल मार्श हैं, मैक्सवेल हैं, स्टोइनिस हैं, टिम डेविड हैं, Matthew Wade, Mitchell Starc, Zampa, Pat Cummins और जॉश हेजलवुड है। सो ये जो है मेरे हिसाब से स्टार्टिंग 11 होनी चाहिए, बट टीम चाहे तो यहाँ पर ग्रीन भी ऑप्शन है जिनको कई मैचेस में ओपन भी कराया गया था, सो उनको भी अगर टीम और ट्राई करना चाहे तो वो कर सकती है। साथ में नेथन एलिस का भी ऑप्शन आ जाता है। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें सो हेड टू हेड में इंडिया ने 15 मैच जीते हैं, 10 मैच जीते हैं ऑस्ट्रेलिया ने। मोस्ट रन्स की बात करें सो विराट कोहली के नौ सौ चौरानवे रन, एरॉन फिंच के 500, मैक्सवेल के 438 और रोहित शर्मा के तीन सौ बानवे। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो मैक्सवेल ने शतक लगाया हुआ है इंडिया के अगेंस्ट, 113 not out किया हुआ है। यहाँ पर विराट कोहली के 90 नॉट आउट, फिर फिंच के 89, फिर विराट कोहली 85, फिर विराट कोहली 82 नॉट आउट. अब मोस्ट विकेट्स की बात करें तो वैसे मोस्ट विकेट्स जो हैं वो बुमराह के हैं, बट अनफॉर्चुनेटली वो अवेलेबल नहीं है।
इंजरी के चलते। तो यहाँ पर मोस्ट विकेट जो करंट स्क्वाड में प्लेयर अवेलेबल हैं, वो जाम्पा ने बारह विकेट हैं, अश्विन के दस, भुवी के नौ और यहाँ पर अक्षर पटेल के आठ विकेट हैं। इंडिया की तरफ से ओपन करेंगे रोहित शर्मा और केएल राहुल। देखो ध्यान रखना है, ये वाला मैच जो है वार्म अप मैच है, सो वार्म अप मैच में अब ये अभ्यास मैच है, सो टीम जो है बैटिंग ऑर्डर भी चेंज कर सकती है। किसी आ, किसी को अगर ट्राई करना हो तो उसे जल्दी भेज दिया। तो ये जो मैचेस हैं ग्रैंड लीग में खेलो, थोड़ा रिस्क लीजिए और ग्रैंड लीग खेलिए, सो बहुत सही आपके लिए जा सकता है। रोहित शर्मा और केएल राहुल ओपन करेंगे। रोहित शर्मा आपके लिए बहुत बढ़िया ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती है, क्योंकि देखो जो खिलाड़ी ऐसे होते हैं ना, जैसे रोहित शर्मा पिछले कुछ टाइम से थोड़ा ताबड़तोड़ क्रिकेट खेलते हैं, तो ऐसे जो खिलाड़ी होते हैं वार्म अप मैच में ये बहुत अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि बेफिक्री से खेलना है, क्योंकि अभ्यास मैच है, एक माइंडसेट होता है, तो इसमें जो है अच्छी पिटाई कर सकते हैं गाबा में रोहित शर्मा। सो ध्यान रखना है, आ, आपके लिए एक अच्छी ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक बन जाएगी और स्मॉल लीग में भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, स्पेशली अगर इंडिया चेस कर रही है। केएल राहुल है, वार्म अप मैच में काफी अच्छा इन्होंने खेला था, जो इंडिया मैच हारी है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया से, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ केएल राहुल ने ही रन करे थे, बाकी पूरी टीम फ्लॉप रही थी। तो केएल राहुल भी एक अच्छी पिक बन जाते हैं, स्मॉल लीग में चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। विराट कोहली विराट कोहली देखा जाए तो अगर पिछले कुछ टाइम से काफी अच्छी फॉर्म में भी है विराट कोहली, और इस मैच में जो है मुझे लगता है अच्छा करना चाहिए, रिकॉर्ड भी अच्छा रखते हैं, तो इंपॉर्टेंट चॉइस रहेगी। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। यहाँ पर सूर्य कुमार यादव है। सूर्य कुमार अगर चारों में से देखा जाए, रोहित शर्मा, केएल राहुल, विराट कोहली और सूर्य में सबसे कंसिस्टेंटली जो रन कर रहे हैं वो है सूर्य कुमार, हर मैच में रन कर रहे हैं, ठीक है। तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए तो आपकी टीम में होने ही होने चाहिए, उस केस में तो वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। लेकिन अगर चेज आ रही है, मतलब इंडिया बाद में बैटिंग कर रही है, तो आप चाहे तो ड्रॉप करने का रिस्क लिया जा सकता है, क्योंकि टॉप ऑर्डर भी इंडिया का बुरा नहीं है, और हो सकता है फिर टीम इंडिया अगर चाहे किसी और बैट्समैन को प्रमोट करना तो वो भी कर सकते हैं, तो हल्का सा रिस्क उस चीज में बन जाता है। अदरवाइज सूर्य कुमार यादव बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। हार्दिक पांड्या, देखो अगर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का वैसे मैच हो कि इंटरनेशनल मैच हो, अभ्यास मैच ना हो, तो Hardik Pandya captain vice captain की बेस्ट चॉइस बन जाते हैं, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देंगे। लेकिन मुझे वार्म अप मैच में एक डाउट है कि इनसे कितने ओवर करवाए जाएंगे, क्योंकि यूजुअली क्या होता है कि हार्दिक पांड्या को ना सेफ रखा जाता है, वर्कलोड मैनेजमेंट का इनका थोड़ा सा रहता है कि ज्यादा इनको तभी बॉलिंग वगैरह दी जाती है जब जरूरत होती है, ठीक है ना। मेन मैचेस में कई बार इन्हें आपने देखा होगा अगर छोटी मोटी टीम के साथ मैच है तो उन्हें खिलाया नहीं जाता है, मतलब उन्हें रेस्ट दे दिया जाता है ना, तो ये चीज का है। तो अब क्योंकि अभ्यास मैच है, ऑलरेडी बॉलर्स काफी हैं, तो टीम जो है हो सकता है कि हार्दिक पांड्या से उतनी बॉलिंग ना करवाएं, सो ये एक चीज है। अदरवाइज हार्दिक पांड्या बहुत इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहेंगे। लेकिन सिर्फ इस चीज को कंसीडर करते हुए कि वार्म अप मैच है तो हो सकता है बैटिंग से प्रॉपर कंट्रीब्यूट करे और बॉलिंग उतनी ज्यादा ना कराई जाए, अब ये टीम डिसाइड करेगी, बट ऐसा लगता है। दिनेश कार्तिक ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, वैसे तो स्मॉल लीग में भी किए जा सकते हैं, क्योंकि दूसरी टीम में भी मैथ्यू वेड हैं जो काफी नीचे, जितना दिनेश कार्तिक बैटिंग करते हैं उतना ही कर रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हो, जिसकी टीम की पहले बैटिंग आएगी उस टीम का विकेट कीपर आप ट्राई कर सकते हैं। अक्षर पटेल जब अभी ऑस्ट्रेलिया इंडिया आई थी तो अक्षर पटेल की बॉल बिल्कुल नहीं समझ पाई थी और तीन मैच में कुछ शायद आठ विकेट निकाले थे। इंपॉर्टेंट चॉइस बन सकते हैं, काफ़ी कम लोग ट्राई करेंगे, आपके लिए एक अच्छा चॉइस बन सकता है। हाँ ये है कि अब मैच जो है वो इंडिया में नहीं, अब वो ऑस्ट्रेलिया में है, ऑस्ट्रेलिया में फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा मदद मिलती है। हर्षल पटेल को टीम को खिलाना चाहिए, क्यों मुझे लगता है थोड़े और मौके मिलने चाहिए, अदरवाइज ऑप्शन भुवनेश्वर कुमार का भी है। सो हर्षल पटेल खेलते हैं और टीम की पहले बॉलिंग आती है तो आपकी टीम में होना चाहिए, क्योंकि डेथ में विकेट निकाल सकते हैं और यहाँ पर बड़े ग्राउंड होते हैं तो फिर आपको जो है इनके कैचेज वगैरह उठते हुए नजर आ सकते हैं इनकी बॉलिंग पे। लेकिन अगर चेज कर रही है, मतलब बाद में इंडिया की, सॉरी बाद में अगर इंडिया की बॉलिंग आती है तो हर्षल पटेल फिर उतने इफेक्टिव नहीं रहते हैं। सो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए हर्षल पटेल इंपॉर्टेंट होंगे। मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी को ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई कर सकते हो। देखो या तो बहुत ही तगड़ा दिन जाने वाला है, ठीक है, या फिर देखो क्या होगा ना, उम्मीदें अब बहुत हो गई हैं मोहम्मद शमी से, मोहम्मद शमी को खिलाया भी जाएगा और इन्हें जो है मुझे लगता है प्रॉपर चार ओवर और हर स्टेज पे डेथ में भी हो सकता है इन्हें करा लिया जाए, क्योंकि बाकी सबको प्रैक्टिस है लेकिन मोहम्मद शमी को अभी प्रैक्टिस नहीं है, तो इंजरी से ही आ रहे हैं, ठीक है ना, तो इन्हें पूरा मौका दिया जाएगा। वैसे में क्या होता है, या तो भाई मोहम्मद शमी धज्जियां उखाड़ के रख देंगे और एरोन फिंच की भी डंडी स्टार्टिंग में मार देंगे, वरना इनकी पिटाई होएगी, ठीक है। तो आई होप कि बहुत अच्छा करें मोहम्मद शमी, और मोहम्मद शमी जो है captain vice captain grand league में कर सकते हैं। अर्शदीप आपके टीम में यार होने ही होने चाहिए, बहुत ही अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, और अगर बॉलिंग में से किसी को कैप्टन करना है तो अर्शदीप को किया जा सकता है अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है, और इंडिया अगर पहले बॉलिंग कर रही है तो ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन कर सकते हैं। चहल हैं जिनको खिलाया जा सकता है, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी नहीं रही है, टीम चाहे तो इनकी जगह अश्विन के साथ भी जा सकती है। प्लेयर अच्छे हैं बट रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है। डेथ बॉलिंग की बात करें तो अर्शदीप है, हर्षल पटेल या इवन मोहम्मद शमी का भी डेथ में यूज किया जा सकता है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें रोहित शर्मा, केएल राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, पांड्या, अर्शदीप और मोहम्मद शमी। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम की, सो वार्नर ओपन करेंगे फिंच के साथ। वार्नर लगातार अच्छी फॉर्म में हैं, अच्छा कर रहे हैं, सो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाते हैं। आ, फिंच फिंच देखो रिसेंट फॉर्म ऐसा ही रहा है फिंच का, काफी टाइम से कभी एक दो मैच में बीच में चल जाते हैं बट फिर मोस्टली फ्लॉप रहते हैं। लेकिन वार्म अप मैच है, अब बिन, मतलब बिना डरे खेलेंगे, अपना आएंगे और बल्ला चलाएंगे, अब ऐसे में ये रन कर सकते हैं। तो आपने अगर ग्रैंड लीग टीम बना रहे हो तो आप क्या कर सकते हो, रोहित शर्मा और एरोन फिंच को एक ही टीम में ट्राई करना, क्योंकि दोनों को कम लोग ट्राई करेंगे एक टीम में और दोनों अच्छा कर सकते हैं, दोनों कैप्टन है अपनी टीम के। तो ग्रैंड लीग टीम में दोनों को एक टीम में रख सकते हो, और अगर रिस्क लेना है तो स्मॉल लीग में भी फिंच को अपनी टीम में रखा जा सकता है। मिचेल मार्श इंपॉर्टेंट रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे ये ऑस्ट्रेलिया की वर्ल्ड कप के लिए भी, तो अच्छी चॉइस बन जाते हैं। मैक्सवेल ज़्यादा कुछ खास अच्छी फॉर्म में नहीं है, लेकिन इंडिया के खिलाफ ठीक ठाक रिकॉर्ड रखते हैं। अब बॉलिंग भी ज़्यादा नहीं कराई जा रही है क्योंकि अब स्टोइनिस अच्छे खासे ओवर कर लेते हैं, तो अगर आप चाहें तो स्टोइनिस को मैक्सवेल के ऊपर कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि ये वार्म अप मैच है और प्लेयर उतना फॉर्म में नहीं है तो हो सकता है ऑस्ट्रेलिया जो है थोड़े बहुत ओवर भी करा दे, बैटिंग तो सेकंड डाउन भेज ही रही है, ताकि एक आधे मैच में फॉर्म में आए, तो उसके चलते हुए आप देखें तो मैक्सवेल को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन फॉर्म ज्यादा अच्छी जो है वो मार्कस स्टोइनिस की है। Marcus Stoinis third down batting कर रहे हैं, अपने तीन से चार ओवर भी करवा रहे हैं, तो आपके लिए एक बढ़िया चॉइस है। बैटिंग सेक्शन में है और बैटिंग सेक्शन में है तो सिलेक्शन काफी कम है, लेकिन ट्राई जरूर कर सकते हो। टिम डेविड बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी और काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं, बहुत बढ़िया शॉट्स लगाते हैं। और अगर ऑस्ट्रेलिया को अच्छा करना है वर्ल्ड कप में तो टिम डेविड और वेड जो फैंटेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से शायद उतने इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन एज अ क्रिकेट अगर देखा जाए तो टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो टिम डेविड को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हैं। मैथ्यू वेड, अगेन मैंने सेम चीज बताई, अगर आ, इंडिया, क्योंकि यहां पर मैथ्यू वेड का ऑप्शन है, दूसरी तरफ दिनेश कार्तिक का, दोनों ही काफी नीचे बैटिंग करते हैं। सो जिस टीम की पहले बैटिंग आती है आप उस टीम का विकेट कीपर ट्राई कर सकते हैं। पैट कमिंस रिसेंटली अच्छी बॉलिंग करी है, प्लस लोअर ऑर्डर में आके रन्स भी बना देते हैं। इनको ज्यादा लोग ट्राई नहीं करते हैं क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के पास और भी अच्छे बॉलर्स हैं, लेकिन आपके लिए विकेट निकाल के दे सकते हैं, प्लस बल्ले से भी कंट्रीब्यूशन देते हैं, सो आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। मिचेल स्टार्क इंपॉर्टेंट है क्योंकि यॉर्कर से एलबीडब्ल्यू और बोल्ड कर सकते हैं, डेथ में भी बॉलिंग करते हैं, लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी कर लेते हैं, सो अच्छी चॉइस बन जाएंगे। जाम्पा है, जाम्पा फिंच के मुझे लगता है फेवरेट खिलाड़ियों में से एक होंगे। हर जब भी मतलब जरूरत होती है जाम्पा के ओवर कराए जाते हैं और जाम्पा जो है ट्रबल कर भी सकते हैं इंडिया के मिडिल ऑर्डर को, तो चाहो तो ट्राई किया जा सकता है। हेजलवुड, हेजलवुड का हमेशा रहता है कि अगर पहले बॉलिंग आती है तो उसमें ज्यादा इफेक्टिव रहते हैं as compare to second inning. Same है हर्षल पटेल वाला, ठीक है ना। तो अगर इंडिया की यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की पहले बॉलिंग आ रही है तो आप हर्षल पटेल यहाँ पर जोश हेजलवुड को अपनी टीम में जरूर रखिए, लेकिन अगर बाद में आ रही है तो फिर आप हेजलवुड को ड्रॉप करके दूसरे बॉलर की तरफ रुख कर सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें तो मिचेल स्टार्क और हेजलवुड हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें वार्नर हैं, मिचेल मार्श हैं, मैक्सवेल हैं, स्टोइनिस हैं, जाम्पा हैं, हेजलवुड और यहाँ पर स्टार्क जो है इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगे। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग में डेविड वार्नर, सूर्य कुमार यादव ये फेवरेट चॉइस हैं। आप यहाँ पर हार्दिक पांड्या के साथ भी जा सकते हैं, मिचेल मार्श हैं और यहाँ पर विराट कोहली भी हैं। ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं यहाँ पर रोहित शर्मा को, मिचेल मार्श को ग्रैंड लीग में भी, अर्शदीप को भी, और थोड़ा अगर हाई रिस्क लेना है तो एरॉन फिंच को भी मेगा ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई किया जा सकता है। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की teams. So wicket keeping section में यहाँ पर वेड हैं, दिनेश कार्तिक हैं, पंत अगर खेलते हैं तो पंत मेरे हिसाब से बेटर रह जाएंगे, लेकिन अभी के लिए हमने यहाँ पर मैथ्यू वेड को लिया है। आ, बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में, सो वार्नर को लिया है, विराट कोहली को लिया है हमने यहाँ से, सूर्य कुमार यादव को अभी के लिए लिया है, सो तीनों को हमने लिया है। यहाँ पर रोहित शर्मा है, यहाँ पर केएल राहुल है, लगभग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट सिलेक्शन है। अभी के लिए हमने केएल राहुल को अपनी टीम में रखा है, हम रोहित शर्मा को भी ले सकते हैं, स्पेशली अगर चेज इंडिया कर रही है। मार्कस स्टोइनिस बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, सो इनको ट्राई किया जा सकता है। एरॉन फिंच ओपन करते हैं, सो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। टिम डेविड का सिलेक्शन आठ परसेंट है, लेकिन भाई ये बहुत बढ़िया खेल रहा है, पॉइंट्स देता है, सो ग्रैंड लीग में as a normal player try किया जा सकता है। ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या, मिचेल मार्श दोनों को हमने अपनी टीम में लिया, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। फिर आ जाते हैं अक्षर पटेल, जिसने इंडिया में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी।
मैक्सवेल है जिनको टीम मौका देना चाहेगी कि यार ज्यादा से ज्यादा इनका कॉन्फिडेंस गेन किया जाए और अगर अच्छी परफॉर्मेंस आए तो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के लिए अश्विन है, अगर खेलते हैं तो ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर मिचेल स्टार्क, अर्शदीप और यहाँ पर मोहम्मद शमी, हमने तीन को लिया। अब एक खिलाड़ी सेलेक्ट करना है। हेजलवुड इंपॉर्टेंट है अगर ऑस्ट्रेलिया की पहले बॉलिंग आती है। पैट कमिंस अगर कोई डिफरेंशियल जाना चाहते हो एक ऑलराउंडर की तरह। जाम्पा का सिलेक्शन कम है लेकिन भाई अच्छा कर सकते हैं यहाँ पे। हर्षल पटेल डेथ में अच्छी बॉलिंग डालते हैं, सो काफी ऑप्शंस हैं, लेकिन अभी के लिए मैंने यहाँ पर मैक्सवेल को लिया है। सो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, एक दो चेंज हो सकते हैं क्योंकि स्टार्टिंग लाइनअप जो डिक्लेयर करेगी वो भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। जरूरी नहीं है दोनों टीम मेन टीम ही खिलाए, हो सकता है अगर अभी भी किसी प्लेयर को चांस देना है तो वो टीम इंडिया दे सकती है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने तो ऑलमोस्ट अपने हर प्लेयर को चांस दे के देख लिया है। तो हो सकता है कि यहाँ पर इंडिया भी कुछ नए प्लेयर्स को चांस अगर जिनको देना चाहे वो दे सकती है। सो ये बन जाती है स्मॉल लीग की टीम। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, मिचेल मार्श को मैंने कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन मैंने विराट कोहली को किया है। दोनों वन डाउन के खिलाड़ी हैं। आप चाहें तो ओपनर्स के साथ भी जा सकते हैं। सो यहाँ पर वार्नर हैं, के एल राहुल हैं, सूर्य कुमार यादव के साथ भी आप जा सकते हैं। सो ये बन, और हार्दिक पांड्या। सो ये बन जाती है स्मॉल लीग की टीम। ग्रैंड लीग की बात करें तो दो टीम्स क्रिएट करी हैं। सो यहाँ पर टीम नंबर वन की बात करें तो ये बन जाती है टीम वन। जैसा मैंने बताया सेम रोहित शर्मा को कैप्टन किया, वाइस कैप्टन किया है फिंच। ये मेगा ग्रैंड लीग के लिए टीम है। देखो ये वार्म अप मैच है, रिस्क ले, आपको लेने पड़ेंगे, ठीक है ना। सो ये बन जाती है हमारी टीम वन। बहुत ही यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन हमने ट्राई इस टीम में किया है। बात करते हैं टीम टू की। सो वार्नर को हमने कैप्टन किया है और अर्शदीप को हमने वाइस कैप्टन इस टीम में किया हुआ है। अक्षर पटेल को भी हमने और पैट कमिंस को भी हमने इस टीम में रखा है। सो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। वार्म अप मैच है, सो एंजॉय करो, देखो मैच को और ग्रैंड लीग खेलो, स्मॉल लीग में ज्यादा इन्वेस्ट ना करो। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कौन ये मैच जीतने वाला है। मुझे लगता है इंडिया को कल जीतना चाहिए। आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताना। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.